आज देखेंगे हम कक्षा ग्यारहवीं प्रश्न बैंक जीव विज्ञान के प्रश्न बैंक के हल को देखेंगे। इसमें आज हम अध्याय पाँच, जिसका नाम है पुष्पीय पादपों की आकारिकी, इसके प्रश्नों को हल करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आपने अभी तक पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में ग्यारहवीं सॉल्यूशन के Playlist की link दी गई है, उस link से आप पिछले सारे वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे और अधिक से अधिक अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें। तो शुरू करते हैं हमारा ये आज का वीडियो। आज हम अध्याय पाँच के प्रश्नों को देखेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ है सही विकल्प। तो सही विकल्प चुनकर लिखिए। इसमें पहला सही विकल्प है हमारे पास जड़ें विकसित होती है, तो इसका सही आंसर आएगा अमूलांकर से। दूसरा है मूल रोम जड़ के किस भाग में पाए जाते हैं, तो इसका आंसर आएगा ब वाला, परिपक्वन क्षेत्र में। अब अगला ऑब्जेक्टिव है हमारे पास यहाँ पे श्वसन मूल पाई जाती है, तो इसका सही आंसर है राइजोफोरा में। फिर अगला प्रश्न है हमारे पास तने का रूपांतरण है, तो इसमें आएगा सही आंसर द वाला, सभी, आलू, अदरक, हल्दी और सभी, तो इन सभी में तने का रूपांतरण पाया जाता है, यानी द वाला ऑप्शन इसका सही है। अगला है निम्नलिखित में पत्ती के भाग है, तो पत्ती के भाग में पर्णाधार, पर्णवृंत और मध्य शिरा ये सभी होते हैं, इसलिए इसका भी आंसर द वाला सही है, यानी सभी। अगला है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो सबसे पहले हमारे पास रिक्त स्थान है यहाँ पे द्विबीजपत्री पौधों की पत्तियों में रिक्त स्थान शिरा विन्यास पाया जाता है, तो इसका आंसर आएगा जालिकावत। अगला है पुष्प का सबसे बाहरी चक्र रिक्त स्थान कहलाता है, तो इसका आंसर आएगा बाह्य दल। फिर अगला है हमारे पास पुष्प का नर भाग रिक्त स्थान कहलाता है, तो इसमें आएगा पुमंग। अगला है पुष्प का मादा भाग रिक्त स्थान कहलाता है, तो इसका आंसर आएगा जायांग। और पांचवा है प्याज का कुल रिक्त स्थान है, तो इसमें आएगा लिलिएसी।
अब देखते हैं हम सही जोड़ी को। तो यहाँ पे हमारे पास अब सही जोड़ी है। तो सही जोड़ी में सबसे पहले हमारे पास दे रखा है पुतंतु, तो इसका, इसके सामने आएगा पुमंग। उसके बाद दूसरा है वर्तिकाग्र, तो इसके सामने आएगा जायांग। फिर है तीसरे नंबर पे दाले, इसके सामने आएगा फेबेसी। फिर चौथा है हमारे पास प्याज, इसके सामने आएगा लिलीएसी। और पांचवा है हमारे पास आलू, इसके सामने आएगा सोलेनेसी। अब देखते हैं हम इसके बाद एक वाक्य के उत्तरों को। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला एक वाक्य का उत्तर है, आम में फल भित्ति का कौन सा भाग खाया जाता है? तो इसमें आएगा मध्य भित्ति। फिर दूसरा है, तने का विकास बीज के किस भाग से होता है? तो इसमें आएगा प्रांकुर। उसके बाद है, एक बीजपत्री बीज का बीजपत्र क्या कहलाता है? तो इसके आंसर में आएगा स्कूटेलम। फिर चौथा है हमारे पास, मटर का वानस्पतिक नाम लिखिए। तो मटर का वानस्पतिक नाम होता है पाइसम सेटाइवम। अगला है प्याज का वानस्पतिक नाम लिखिए। तो प्याज का वानस्पतिक नाम होता है एलियम सीपा। तो इस प्रकार से आज हमने अध्याय पाँच के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चनों के आंसरों को देखा है और अब इससे अगले वीडियो में हम इसके लघुत्तरी, अति लघुत्तरी और लघुत्तरी प्रश्नों को देखेंगे। तो इससे पहले हम अध्याय पाँच से पहले अध्याय चार और अध्याय तीन के भी वीडियो डाल चुके हैं। तो उसमें हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन और दो अंकों और तीन अंकों वाले प्रश्नों के भी उत्तर दे चुके हैं आपको। अब इसके दो और तीन अंक वाले प्रश्नों के उत्तर हम अगले वीडियो में देंगे।